नमस्कार दोस्तों, स्वागत है padhley India पे। आज की वीडियो में अपन बात करने वाले हैं राजस्थान में कंप्यूटर शिक्षक भर्ती निकली है, उसका सिलेबस जारी हो गया है। सबसे पहले बता दूं, इसका नाम कंप्यूटर शिक्षक नहीं रखे, कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर रखा गया है, जिसमें दो पोस्ट बनाई गई है, एक है बेसिक कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर और एक है सीनियर कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर। तो यहाँ पे अपन इन्हीं की बात करने वाले हैं कि इसमें कौन-कौन एलिजिबल रहेगा, इसका डिटेल सिलेबस भी अपन जो सबसे इम्पोर्टेंट है आपका जो जारी हुआ है उसके बारे में बात करेंगे वीडियो में, और उसके फॉर्म कब से भरे जाएंगे, सिलेबस आ गया है तो और कब तक एग्जाम होगा इसके बारे में अपन बात करेंगे, क्योंकि यही आपके क्वेश्चंस है जो मैंने टेलीग्राम पे पीडीएफ डाला था उसमें आपके ये क्वेश्चंस आए थे, तो मैंने सोचा इसका वीडियो बना दिया जाए। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पे आप ज्वाइन करके पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यह है पीडीएफ जिसमें शिक्षा विभाग द्वारा लेटर लिखा गया है अध्यक्ष राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर को, मतलब अध्यक्ष जो है रवि प्रसाद शर्मा उनको लिखा गया है कि बेसिक computer anudeshak और वरिष्ठ computer anudeshak के पदों पर भर्ती के संबंध में। तो दो पोस्ट मैंने आपको बताई थी, बेसिक कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर और वरिष्ठ कंप्यूटर मतलब सीनियर कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर, इसकी जो है राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा आपकी भर्ती ली जाएगी, मतलब आरएसएसबी बोर्ड द्वारा आपकी ये वैकेंसी निकलेगी। इसमें देखिए टोटल जो पद है बेसिक computer anudeshak के यहाँ पे नौ हज़ार आठ सौ बासठ है और इसका पे मैट्रिक्स एल एट है, और वरिष्ठ computer anudeshak मतलब सीनियर कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के एल टेन और टोटल पद है दो सौ पचानवे। और यहाँ पे मैंने आपको बताया था आरएसएसबी को नोडल एजेंसी नियुक्त किया गया है और इसकी जो सिलेबस है वो नीचे दिया हुआ है, किस तरह से आपका सिलेबस रहेगा वो अपन देख लेते हैं। दोस्तों अगले अगले ही पेज में यहाँ पे पदों की संख्या पाँच सौ इक्यानवे है, ऊपर दो सौ पचानवे थी शायद, हाँ तो ये शायद दो सौ पाँच सौ इक्यानवे ही है, दो सौ पचानवे नहीं है, ये शायद गलत हो गया वहाँ पे टाइप। अब देखना होगा कितने आते हैं। अगर आपको बेसिक कंप्यूटर निदेशक तो फाइनल है नौ हज़ार आठ सौ बासठ पद यहाँ पे होने वाले हैं। तो अब यहाँ पे अपन देख लेते हैं सिलेबस का। सबसे पहले अपन यहाँ पे बात करने वाले हैं बेसिक कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की, जिसमें यहाँ पे दिया हुआ बेसिक कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर का। इसमें सबसे पहली बात है आपके इसमें दो पेपर होंगे, एक पेपर और दो पेपर, दोनों पेपर अलग अलग होंगे और दोनों में सौ सौ नंबर के क्वेश्चन आएंगे और सौ ही क्वेश्चन आएंगे। यहाँ पे देखिए आप, the examination shall carry hundred marks, there will be two papers, paper first shall be hundred marks and paper two shall be hundred marks, मतलब दोनों पेपर सौ सौ मार्क्स के होंगे। सबसे पहले अपन बात करते हैं पेपर फर्स्ट की, तो ये सौ नंबर का होगा, दो घंटे का पेपर होगा और सौ नंबर इसके मिलेंगे आपको। इसमें सिलेबस की बात करें तो आपके आर्ट एंड कल्चर मतलब कला संस्कृति, हिस्ट्री मतलब आपके इतिहास, भूगोल, विज्ञान और करंट अफेयर राजस्थान के ये आपके आएंगे। दूसरा है general ability including following points, मतलब आपकी रीजनिंग है जिसमें आपकी लॉजिकल रीजनिंग और एनालिटिकल एबिलिटी। दूसरा है decision, decision making and problem solving. Third है general mental ability, basic numeracy और डाटा इंटरप्रिटेशन, इसमें आपके charts, graph, table, data sufficiency etcetera जो कि क्लास टेंथ लेवल के रहेंगे।
ये आपका पहला पेपर का सिलेबस है जिसमें आपके सारा ही नॉन टेक नॉन टेक का पोर्शन है। इसमें दिया हुआ है negative marking shall be applicable in the evaluation of answers, मतलब नेगेटिव मार्किंग्स में रहेगी। For each wrong answer 0.5 of marks prescribed for that particular question shall be deducted. मतलब ये है आपके एक नंबर का क्वेश्चन है तो उसमें से आधा नंबर नेगेटिव का काट लिया जाएगा। तो इसमें 50% नेगेटिव मार्किंग रखी गई है। ये पहली बार देखा है मैंने भी, देखते हैं क्या होता है इसका। तो ये है आपका पेपर फर्स्ट जिसमें आपके नॉन टेक का पूरा पोर्शन है। अब बात करते हैं अपन पेपर सेकंड की, जो भी आपका 100 क्वेश्चन होगा और 100 ही मार्क्स का रहेगा। ये पेपर आपका 2 घंटे का होगा और 100 क्वेश्चन आएंगे मल्टीपल चॉइस वाले ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, और नेगेटिव मार्किंग इसमें भी रहेगी वही 0.5 मार्क्स की। अब इसमें आप देखिए इसमें जो क्या क्या सिलेबस रहेगा, इसमें टोटल आपके 12-13 पॉइंट्स है, वो अपन देखेंगे, 13-14 पॉइंट्स हैं। एक आपके पेडागोजी, इसमें आपके शिक्षण स्कूल में कैसे पढ़ाया जाता है उसके बारे में है, साइकोलॉजी का ही पार्ट है। मेंटल एबिलिटी है, इसमें आपकी रीजनिंग, अब फर्स्ट पेपर में भी रीजनिंग है, इसमें भी रीजनिंग दे दी, ये कुछ समझ में नहीं आया, फर्स्ट पेपर दोनों पेपर में रीजनिंग दी है। बेसिक न्यूमरेसी आपके जो क्लास टेंथ लेवल के और डाटा इंटरप्रिटेशन, ये तीनों पॉइंट आपके रीजनिंग के हैं जो क्लास टेंथ लेवल तक आएंगे। ये ऊपर भी दिए हुए थे और नीचे भी दे दिए गए हैं, दोनों पेपर में दिया हुआ है। अब आपके मेन टेक्निकल पोर्शन यहाँ से स्टार्ट होता है, फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर, जो आपके बेसिक फंडामेंटल कंप्यूटर के, जिसमें आपके ओवरव्यू ऑफ कंप्यूटर सिस्टम और इनपुट आउटपुट डिवाइस, पॉइंटिंग डिवाइस, मतलब इनपुट आउटपुट डिवाइसेस, आपके जितने भी जनरेशन है, डेसिमल नंबर सिस्टम सब आ गए इसमें। फिर है आपके डाटा प्रोसेसिंग, जिसमें आपके M S Word, M S Excel, M S PowerPoint और एम एस एक्सेस जो D B M S software है उसका। फिर नेक्स्ट पॉइंट आपका प्रोग्रामिंग, जिसमें आपकी C, C plus plus, Java, dot net, A I मतलब artificial intelligence, machine learning, Python, सब कुछ डाल दिया इसमें। Blockchain, principle and programming techniques, introduction of OOPS मतलब object oriented programming, introduction to integrated development environment and its advantages. तो ये आपके प्रोग्रामिंग की सब्जेक्ट्स हो गई इस पॉइंट में। उसके बाद आपकी D S A, data structure and algorithm, जिसमें आपकी algorithm for problem solving, abstract data types, array, data structure, link list, array, stack, सब कुछ डाल दिया है इसमें। जो आपके डी एस ए में आते हैं queues, binary tree, binary search tree, graph, sorting and searching, symbol table, data structure using C and C plus plus both. Next आपके computer organisation and operating system, sorry operation system, basic structure structure of computer, computer arithmetic operation, central processing unit, memory organisation, input output organisation, operating system overview, process management and finding processing files. तो ये आपके कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन में। नेक्स्ट आपका कम्युनिकेशन एंड नेटवर्क कॉन्सेप्ट्स, इसमें आपके कंप्यूटर नेटवर्क्स, इसमें आपके यही जो लेयर्स होती है आपकी network layer, networking devices, fundamental of mobile communication, ये आपके इसमें है। नेक्स्ट आपके नेटवर्क सिक्योरिटी, इसमें आपके एथिकल हैकिंग भी डाल दी गई है। प्रोटेक्टिंग कंप्यूटर मतलब सिक्योरिटी से रिलेटेड सब कुछ है इसके अंदर। नेक्स्ट आपका D B M S, database management system, जिसमें आपके सब कुछ दिया हुआ है डाटाबेस से related, R D B M S भी दिया हुआ है। उसके बाद आपका सिस्टम एनालिसिस एंड डिज़ाइन, उसमें आपके सब कुछ दिया हुआ है। और internet of things I O T, जिसमें आपके सभी कुछ दे दिया गया है, LAN, MAN, WAN, search engines, H T M L, X M L, H T M L के बारे में, graphics, voice mail and video conferencing और ई कॉमर्स भी यहाँ पे डाल दिया गया है। तो लगभग लगभग सभी कुछ डाल दिया गया है आपके टेक्निकल पोर्शन में। तो ये है बेसिक कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर का। और अब बात करते हैं अपन सीनियर कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की। अब बात करते हैं अपन सीनियर कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की, जिसमें भी आपके दो ही पेपर होंगे और सौ सौ मार्क्स के दोनों पेपर होंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है फर्स्ट पेपर आपका लगभग सेम है, सौ नंबर का क्वेश्चन होगा, दो घंटे का टाइम होगा। Question paper will be carry hundred question of multiple choice, और ये आपके इसमें आएंगे। इसमें राजस्थान की जी के है, करंट है, साइंस है, जनरल एबिलिटी मतलब ये रीजनिंग है। ये आपके फर्स्ट पेपर का सिलेबस है। नेगेटिव मार्किंग इसमें भी दी हुई है जीरो पॉइंट फाइव मार्क्स की। और बाकी सेकंड पेपर है आपका, इसमें इसमें आपके हंड्रेड मार्क्स का होगा ये पेपर, दो घंटे का होगा और सौ क्वेश्चन आएंगे मल्टीपल चॉइस मतलब ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएंगे। नेगेटिव मार्किंग इसमें भी रहेगी जीरो पॉइंट फाइव मार्क्स की, और इसमें भी लगभग लगभग आपका सेम ही सिलेबस दिया हुआ है। थोड़ा बहुत चेंजेस है जिसमें आपके फर्स्ट यही है स्कूल के मेंटल एबिलिटी, इसमें भी रीजनिंग दिया हुआ है दोनों पेपरों में, फर्स्ट और सेकंड में। फंडामेंटल्स दिया हुआ है। प्रोग्रामिंग में आपके C C plus, Java, dot net, A I, machine learning, Python, blockchain जो ऊपर दिया हुआ था वो सब दिया हुआ है। इसके अंदर ये एक्स्ट्रा ऐड किया गया object oriented programming and using C plus plus, मतलब उप्स आपके सी प्लस प्लस और जावा दोनों के कॉन्सेप्ट के थ्रू दिया हुआ है यहाँ पे। इसमें उप्स के सारे कॉन्सेप्ट आपके inheritance, polymorphism, event, exception handling, files and stream से सब दिया हुआ है। फिर आपकी डी एस ए है जो ऊपर भी दी हुई है, डाटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिदम जो बेसिक कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के अंदर है। एल्गोरिदम्स इसमें अलग से दिया हुआ है, ट्री टेबलर्स मतलब थोड़ा डिटेल में दे दिया है सिलेबस डी एस ए में। फिर आपके डिजिटल लॉजिक मतलब आपके के मैप्स और जो आपके डिजिटल में पढ़ा था आपने वो है, ये सब बीटेक के सिलेबस का ही दिया हुआ है यहाँ पे। एल्गोरिदम्स में आपके आ गया डिजिटल लॉजिक सिस्टम आ गया आपके यहाँ पे। कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन एंड आर्किटेक्चर, अब इसमें सब आ गया, ये न्यूमैन आर्किटेक्चर आ गया सारे जो भी। फिर आपके ऑपरेटिंग सिस्टम इसमें थोड़ा डिटेल में दे दिया, ऊपर ओवरव्यू दिया हुआ है और इसमें डिटेल में दिया हुआ है, बस यही आपको है। सब्जेक्ट्स लगभग लगभग सेम है, जैसे ऊपर डी एस ए था तो उसमें इसमें डिटेल में दे दिया, अब इसमें ओ एस है तो इसमें ओ एस में डिटेल में दे दिया, डेडलॉक दे दिया, मेमोरी मैनेजमेंट दे दिया, file system, disk scheduling, client server architecture, R P C, सब कुछ इसमें दे दिया। रियल टाइम ओ एस क्या होता है, ओ एस के टाइप्स इसमें पूछ लेंगे, तो सब कुछ ओ एस का भी दे दिया इसमें। नेक्स्ट आपके डी बी एम एस, तो इसमें डी बी एम एस भी डिटेल में दिया हुआ है, मतलब सब्जेक्ट्स वही है, बस डिटेल में इसमें पूछेंगे सीनियर इंस्ट्रक्टर के अंदर।
फिर आपके सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग ये ऊपर नहीं था आई थिंक. फिर डाटा एंड कंप्यूटर नेटवर्क्स ये ऊपर था लेकिन इसमें डिटेल में है, तो आपको देखिए T C P I P model, O S I model ये तो ऊपर भी होंगे। नेटवर्क सिक्योरिटी जिसमें आपकी वही एथिकल हैकिंग से रिलेटेड सब कुछ जो भी ऊपर दिया हुआ था यही है। फिर आपके कम्युनिकेशन से रिलेटेड है और लास्ट में आपका वेब डेवलपमेंट है, एच टी एम एल या फिर डी एच टी एम एल, जिसमें आपके एच टी एम एल आएंगे और सी एस एस से रिलेटेड हो गए, इसमें टेक्स्ट वगैरह आपसे पूछेंगे और सी एस एस भी यहाँ पे दी हुई देखिए। तो ये सब है सिलेबस के बारे में। अब अपन बात करते हैं आपके सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस की एलिजिबिलिटी क्या रहेगी। तो देखिए एलिजिबिलिटी के लिए मैं आपको बता दूं अभी ऑफिशियली कुछ जारी नहीं किया गया है, ये सिलेबस भी लगभग लगभग यही रहने वाला है। ये सब कुछ काम है अब आर एस एस बी बोर्ड के द्वारा। तो R S S B board को ये दिया गया है। अब R S S B board कुछ ही दिनों में आपको पता होगा R S S B board अभी बहुत एक्टिव है, सभी एग्जाम्स टाइम पे हो रहे हैं और लगभग लगभग सभी एग्जाम की एग्जाम डेट भी सबसे पहले घोषित की जाती है। तो ये बोर्ड के पास ये फाइल जाएगी, इससे बोर्ड देखेगा कि सब कुछ सही है ना, कैटेगराइजेशन सब कुछ पदों का सिलेबस वगैरह, और फिर जैसे ही कंफर्म होता है बोर्ड इसका नोटिफिकेशन निकालेगा। एक महीने तक आपके फॉर्म भरवाए जाएंगे। अभी तक कुछ भी ऑफिशियली नहीं है कि कब फॉर्म आएंगे, लेकिन आर एस एस बी बोर्ड निकालेगा तो लगभग नवंबर महीने में आपके दिवाली बाद फॉर्म खुलने की इसमें आशंका। अगर कुछ भी इस फाइल में गलती नहीं होती है, बोर्ड को सब कुछ सही लगता है, तो आपके नवंबर के अंदर फॉर्म खुल जाएंगे। उसके बाद आपके नेक्स्ट ईयर, नेक्स्ट ईयर में आपके इसका एग्जाम होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। एलिजिबिलिटी की बात करें तो अपन यहाँ पे देखिए आपके आई ए की जो एलिजिबिलिटी है वो बेसिक कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर में रह, रह सकती है। मैंने पहले वीडियो बना के बताया था कि आई ए में क्या एलिजिबिलिटी है। देखिए आपके पास डिग्री हो कोई सी भी कंप्यूटर के अंदर, डिग्री होनी चाहिए हो या फिर डिप्लोमा होना चाहिए। R S C I T triple C ये नहीं चलेंगे, तो जो भी ये वीडियो देख रहा है R S C I T के तो वो एलिजिबल नहीं रहेंगे। केवल आपके पास डिग्री या डिप्लोमा हो कोई सा भी तो आप एलिजिबल है इसके अंदर। जैसे डिग्री में आपके पास अगर बी सी ए हो आपके पास, या फिर आपके पास बी टेक हो C S I T E C के अंदर, तो आप कर सकते हो अप्लाई। डबल ई का भी इसमें संशय है कि एलिजिबल है या नहीं, कुछ कह रहे हैं कि इलेक्ट्रिकल को रखा गया है बी टेक वालों को, अभी तक कुछ ऑफिशियल जानकारी नहीं है। डिप्लोमा में आपके पास P G D C A, O level, एक साल का कोई सा भी डिप्लोमा हो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, बेसिक वाले में, सीनियर में नहीं कर सकते। वरिष्ठ कंप्यूटर निदेशक में आपके पास अगर मास्टर डिग्री है किसी भी कंप्यूटर की तो कर सकते हो, जैसे एम टेक है आपके पास तो आप कर सकते हो, एम सी ए है तो कर सकते हो, एम एस सी है आपके पास आई टी में, मतलब मास्टर की कोई सी भी डिग्री हो कंप्यूटर के अंदर या फिर आई टी के अंदर, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो वरिष्ठ कंप्यूटर निदेशक के अंदर। वैसे ऑफिशियल जानकारी जो है आर एस एस बी बोर्ड के द्वारा जारी कर दी जाएगी, नवंबर के महीने में प्रोबेबली जारी हो जाएगी दिवाली बाद, तो उसका इंतज़ार करना है। और इस ये वीडियो आपको कैसा लगा और आपका कोई भी डाउट हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक नीचे दिया हुआ है, वहाँ पे भी आप पूछ सकते हैं कुछ भी जानकारी। तो इस वीडियो में इतना ही है, धन्यवाद।